जुबुले, तुमने इतने साल तुमारे खिलाफ बहुत सारी चीजे की है और मैं वो सब जानता हूँ मिस्टर कुईन, आप ये सब कैसे जानते हैं? क्या आपके बहुत सारे जासूस हैं? हाँ, तुम्हें मुझे ये कभी नहीं पूछना चाहिए जी, और इस बात का खुलासा कार ही दीजिए देखो, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तुम्हें ये बताने चाहता हूँ कि तुम अपने जीने का तरीका जरा बदल दो मुझे पता है, तुम्हें मारना वगेरा पसंद नहीं है तुम्हें ऐसी जिन्दगी से पहले से ही परिशान हो चुके हो दुबारा मिलने का मौका जरूर आएगा इजाज़त दीजे युन्वेन, हम साथ में पले बड़े है क्या तुम्हें भरोसा नहीं? क्या तुम्हें राजकुमारों की शक्ति कम करनी है? हाँ, मिलकुल मगर क्यूं? क्योंकि कोई भी चाजा मेरी सुन नहीं रहे अगर शक्ति कम कर दी तो वो मान जाएंगे उन्हें मानना होगा, अगर नहीं माने तो क्या करोगे, मान डालोगे उन्हें? योंग पिंग, हम इसके बारे में क्यों जगडा कर रहे हैं? तुम्हें इसकी चिंता क्यों कर रही हो? तुम्हें महाराज की शक्तियां कम करनी है ना? तुम मेरे महाराज को मारने वाले हो ना? और मुझे भी? नहीं, योंग पिंग, तुम तो मुझे जानती हो, मैं तुम्हें कभी नहीं मारूँगा और महाराज का क्या? और मेरे जाजबात बदल सकते हैं योंग पिंग, तुम्हारे लिए मेरा मन नहीं बदल सकता अगर मैं सिंहासन पर बेटूँगा, तो मैं तुमसे शादी करूँगा हाँ, योंग पिंग, तुमसे और कुछ मत कोओ, मुझे बात मताओ महाराज और शक्तियों के बारे में बिल्कुल भी बात मत करो क्या तुम मुझे चाहती हो? बोलो योंग पिंग, बताओ मुझे मैं ठीक है, मैं समझ गया कोई है? जी, राजकुमार राजकुमारी योंग पिंग को ठंडी जगा पड़ लेकर जाओ जल्दी करो मेरे इजाजत के बगेर बाहर नहीं जा सकती जी मुझे छोड़ दो जाने दो मुझे मुझे छोड़ दो योंवेन, राजकुमार की शक्तिया कम मत करो वो यह क्यों कर रही है अच्छी खुजबू है ना सहीगा प्रेंग तुम् पर यखे तो हूं हुख तुमने भाई को कूंफू छोड़ने के लिए क्यूं कहा हूं मैंने तुम्हें मारने के लिए लोग नहीं भेजे थे फॉटर moral है दूहाएँ तुम मेरे भाई को कुछ नहीं होने दो गें मुझे पस उनको कुंफु में हराना था मैं उसे मारना नहीं चाहरा था फैंग तुम्हें पता है वो जुडी का आदमी है इस दुनिया में उसके जैसा कुंफु में कोई माहिर नहीं है अगर यूद शुरू हो गया और उसने सैनिक बढ़ा लिये तो फिर हम उसे यूद्मे कभी नहीं हरा सकते जुडी उसे जाने देगा उसे अब लड़ने की ज़रूरत नहीं और उसे उन चीज़ों को करने के लिए द्यालुता चुकाने का बोज भी नहीं उठाना पड़ता है जिससे उन नफरत करता है फैंग मैं उसके भले के लिए कर रहा हूँ फैंग फैंग क्यों मर गया बताओ मुझे भाई को मेरे लिए अपना कुमफु छोड़ना पड़ा ताकि हम जेड से इलपा सके लेकिन मैंने उसे हरा दिया वो अब कैसा है वो अब तक कोमा में है अगर वो जाग गया तो वो यहां जरूर आएगा क्यों से पता है हमने जो किया मुझे नहीं लगता लेकिन वो हमें चोट नहीं पहुँचाएगा अगर जंग में हम एक दूसरे के साथ भीड़ भी गए तो भी वो हमें चोट नहीं पहुँचाएगा फैंक मैं केवल तुम पर भरोसा करता हूँ अब तक तीन दिन भी नहीं हुए है और महाराज ने हमारे पीछे लोग लगा दी है दादा जी वो बूरे और भ्रहमित है शायद उनसे गलती हो गए होगी देखो मजे दोश मत दो मैं तु सिर्फ एक प्यादा हो मेरे सबसे भरोसे मन दोस्त ने जूट क्यों बोला आखिर क्यों कुछ दो दोस्त वादा है मारो, मारो, मुझे किसी को नहीं मारना, मुझे किसी को नहीं मारना माराज, फैंग वापस आ गया है, क्यों बढ़ा है, क्यों बढ़ा है माराज, मुझे नहीं पता, अपने सभी आद्मियों को तैयार करो, यू फैंग को मेरे पास लेकर आओ, जब ये सब घत्म होगा, तो तुम होगे यहां के मुख्य से निक, धन्यवाद महाराज, आप सो साल तक जियो महाराज, सो साल तक अब तक यों फिंग हवेली पहुच गई होगी, मज़े तो पता नहीं कि अब क्या हो रहा होगा, राजकुमरियान, चिंता मत कीजिये आप, अगर जेड सिल सच में चोरी हुआ है, तो शाही आदेश आपको मदद करने के लिए कहेगा, और वो नकली हो सकता है, हमें अभी रुख कर देखना होगा, जुगुले के साथ क्या हो रहा ये मुझे नहीं पता, उसे में ढून भी नहीं पाया, अगर वो आसपास नहीं है, मैं योंग पिंकी, सुरक्षा की चिंता करता हूँ, कि कहें कुछ हो न जाए, राजकुमार यायन चिंता मत कीजिए, ज्यादा सी ज्यादा तो राजकुमारी योंग पिंक को नजर कैद में रखेंगे, उसकी जान को खत्रा नहीं होगा, बल्कि महल में हमारे आदमी है, जल्दी आपको खबर मिल जाएगी, महाराणी, ये उराज ने आपके लिए भेजा है, हाँ, जी, महाराणी, महराज मार्यन के साथ हूँ, कृपया, खबर भीजिए कि मैं नजर केद में हूँ, मेरे महराज को कहो कि मेरी फिक्र ना करे और तयार रहे, जी, महाराणी, क्या, यॉंग पिंग यहां पर है? उसने कहा कि राजकुमार की शक्ति कम ना करो, कहां है वो ठंडी कक्षा में ही चा कहा फेंग मैंने उसके बारे में नहीं सोचा है पर तुम चिंता मत करो मैं उसे ज्यादा परेशान नहीं करूंगा हमें राज कुमार की ताकत चीननी होगी लगता है जू जी आने वाले हैं तस हजार की सेना है उन लोगों के साथ महाराज कुछ ना कुछ तो करेंगे शाही कारून महाराज कि महाराज महाराज ने कहा है कि शाही सेनिक का delete commander यू सेंग आपके लिए आदेश है जी बताईए शाही सेनिक का destroy commander यू सेंग को महाराज ने मिलने बुलाया है वो भी जल्द से जल्द जी मैं स्विकार करता हूँ तो अब मैं चलता हूँ दादा जी को कैसे बता कि आप यहां पर हो शाहि सैनिकों का सेना पती आपके सामने नतमस्तक होता है महराज की जय हो युफांग तुम बहुत अच्छे हो महराज हमें जेड सेल मिल गया है अच्छा है तुम्हें क्या इनाम चाहिए मुझे कोई इनाम नहीं चाहिए महराज क्योंकि हमने अमारा काम ठंग से नहीं किया है तुम्हें इनाम नहीं चाहिए तो फिर तुम्हें क्या चाहिए मेरी हिम्मत नहीं तुम्हारी हिम्मत नहीं तुम्हारी हिम्मत हुई कैसे जूबुलाई मर गया के नहीं नहीं वो काफी जखमी हुए थे इसलिए नहीं मारा मैंने उसे तुम्हें मारने के लिए कहा था, मगर उसने तुम्हें नहीं मारा यूफ्यांग ये खतनाक और बहुत अच्छे छालती तुम्हें पता है, यून वान डर्फोक हैं तो तुम्हें उससे मीठी मीठी बाते करके उसे राजकुमार की शक्ती कम करने के लिए बोला शाही जेड सिल चुराने और जीव डी को यहां लाने के लिए बोला तुम्हें मुझे लोगों को मारने के लिए कहा तुमने मुझे मेरे सगे बेटे को मारने के लिए कहा, जैसे तुम्हें पता है, अगर मैंने ये नहीं किया, तो यूनवेन ये आज नहीं तो कल कर लेगी, जबकि इसका बीज पहले ही बोया जा चुका था, तुम मेरे परिवारिक मामलों में आ रहे हो, तुम भी लालची और बहुत करूर हो, तुम जूबी लही को अमेशा से कम समझते आए हो, क्योंकि तुम्हें उसके खिलाफ लड़ना है, अगर जूडी जीत गई, तो जूबी लही तुम्हें बचा लेगा, वगर ये मत सोचना क यून वेन को मैं जूबी लही का कुंगफू हटाने के लिए बोलतूँगा, जूबी लही ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, मुझे उसे जिन्दा रखना है, पर मैं उसे उस जूडी का आदमी नहीं बना सकता, जूडी ने उसे बचाया है, वो उसका वफादार रहेगा तुम मुझे उसका कुंगफू मिटाना है, ऐसे ही तुमारी वापसी का रास्ता बंद होगा, तुम बहुत चलाक हो, लेकिन मुझे सब पता है, तुम्हें ये उमीद नहीं थी, महराज ने युन्वान कुशाही सिल चुराते देखा, तुम्हें ये भी नहीं पता था, मैं पाराज मैं तुम्हें चौन से मॉट डालूगा, पकड़ो उसे, जी महराजो तुम यहां क्या कर रहे हो भी फालूगा, तुम यहां क्या कर रहे हो लेंड यू तुम सब यहां क्यों हो हो यहां मुझे लेने आए हो ना है ना आचाओ तुम सब यहां हो कितना अच्छा है महराज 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 क्याब महराज महराज जितको पुलाओ यू फ할 दay यूफेंग भाई चलो चलते हैं मैंने यह सारी योजना रची थी क्योंकि मुझे जूदी के सारे इरादे जानने थे तक ही जू यूएन जैंग उसकी जान ले ले लेकिन जैसा चाहिए था वैसे हुआ नहीं जूदी ने तुम्हारी जान बचाई अगर तुमने मेरी जान नहीं ली तुम्हें एक दुसरे को लड़ना होगा जंग के मैदान पर क्या यह तुम्हें वन्जूर हैं मैं किसी को नहीं मारना चाहता अगर जूदी ने तुम्हें ऐसा करने को कहा तो क्या तुम्हें उसे मना कर दोगे भाई मुझे मजबूर मत करो भाई तुम्हें उसे जजी दुम्हें